जोकेटों की बारिश मिसायलों की विद्धन सक्मार जख्मी और लखु लुखान इस्रैल कहां है अमेरिका क्या इस्रैल को बचाने के लिए मैदान में उद्री का अमेरिका क्या वर्तमान हालात से लड़ने के लिए इस्रैल को हथियारों की सप्लाई भी करने बाला है अमेरिका अमेरिका के राजश्रबदी जो बाइडन का इस्रैल को लेकर दिया गया सबसे ताजा बायान देखिए आगे बताएंगे कि दोस्त इस्रैल की रक्षा के लिए अमेरिका ने कौन सा सीक्रेट प्लैन तयार किया है आतंकवादी हमलों के मद्दे नजर इस्रैल को अपनी और अपने लोगों के रक्षा करने का अधिकार है ये इस्राइल के किसी भी शत्रों के लिए इन हमलों का फाइदा उठाने का वक्त नहीं है, दुनिया देख रही है इससे पहले जो बाइडन के राश्विय सुरक्षा सलाकार जेक्ट सुलिबल, विदेश मंत्री एंटनी ब्लेंकर और रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टेन समेथ अपने राश्विय सुरक्षा गल के साथ कई बैठ के की अमेरिका एक्षन में है, क्योंकि मध्य भूरो में इसरेल के बिना उसका अस्तित्व अधूरा है अमेरिका इसरेल का सबसे करीबी सायोगी, सबसे बड़ा साजीदार और ओल वेदर फ्रेंड रहा है हमास का हमला हो या हिजबुला का अटाइप अमेरिका की दीखी नजर इसरेल संकत पर है लेकिन सवाल है कि अमेरिका इस वक्ट इसरेल को किस तरह से मदद कर सकता है या कर रहा है मिस्र, तुर्की, कदर, सौधी अरब, जॉर्डन, ओमान, सन्युक्त अरब अमेरा अमेरिका इन देशों से संपर्क में है लेकिन इन देशों ने तो हमास के हमले का समर्थन किया है ये देश एक सुर में इसरेल की निंदा कर रहे है इसरेल से इन देशों का अलग-अलग समय पर अलग-अलग मुद्दो को लेकर तनाव रहा है ये सारे देश इसरैल से बदला लेने की फिराप में रहते हैं. और हमास के हमले के बाद इन देशों को इसरैल से बदला लेने का मौका मिल गया है. लेहाज़ा अमेरिका इन देशों के संपर्थ में रहकर बहुत बड़ा कुछ कर पाएगा. इसकी उमीद नहीं ही करनी ऐसे में सवाल है कि अमेरिका इस्रेल को किस तरह से मदद पहुचा रहा है इसकी डीठेल आपको दिखाएंगे लेकिन उसके पहले वो देखिए जिसे लेकर कहा जा रहा है कि इस युद्ध के लिए जो बाइडन ही जिम्मेदार है कहा जा रहा है कि जो बाइडन ने कैदियों की अतला बदली के साथ ही इरान के लिए जो 6 अरब डॉलर का फंड दिया उसी ने इस्राइल पर हमास के हमले का रास्ता फूल दिया इरान हमास और हिजबुल्ला का समथर, पैसा, ट्रेनिंग और शरण देगर करता है इरान के बिना इस्राइल पर हमले की हम्मत और कुवट हमास में कबता ही नहीं है लिहाज़ा अमेरिका में सवाल पूछा जा रहा है फ्लोरिडा के गवर्नर रॉन डेसेंटिस को सुनिये इरान ने इस्राइल के खिलाफ इस युद में फंडिंग में मदद की है और जो बाइडन की नीथियों ने इरान के खजाने को भर दिया है इसकी तस्दीक करपाना मुश्किल है क्योंकि पश्चिमी मीडिया में ये रेपोर्ट भी छप रही है कि इरान को जो बाइडन ने जिस छे अरब डॉलर का फंड दिया है वो पूर्ण रूप से मानवी और दिशों के लिए है उसका इस्तेमाल यद के लिए इरान नहीं कर रहा है लेकिन इतनात होता है कि इरान इसरेल को बहुत सोची समझी रणनीती के तहट तबाह करने पर तोला है आपको आगे दिखाएंगे अमेरिका के राशवदी जो बाइडन ने इसरेल के प्रधान मंत्री बेन्यमिन नेतन्याहू को फोन पर क्या कहा लेकिन उसके पहले सुन्योजित तरीके से इसरेल पर हमले की रची गई साजिश की डीटेल देखना ज़रूरी है क्योंकि हमास के हमले की टाइमिंग सीधा इशारा कर रही है कि इसरेल पर पिछले 50 सालों में सबसे बड़े हमले की प्लैनिंग फिलिस्तीन ने नहीं इरान में रची गई इरान ने बहुत शालांकी से हमास का मुखोता पहना और इसरेल के सुरक्षा सिस्टम को चतना चूर करते हुए देश में घुस गया मिडल इस्ट पिछले कुछ महीनों में शांती की ओर लोट रहा था हाल के दिनों में इसरेल के साथ अरब मुलकों के रिष्टे सामानने हो रहे थे लेकिन इस हमले ने एक बर फिर से मिडल इस्ट में उथल पुथल मचा दी है जिस गुडबाजी के खत्म होने के आसार नजर आ रहे थे वो अब फिर से मजबूत होई है इसरेल से अरब देशों के रिष्टों के नए चेप्टर से ही इरान आग बबूला है शांती स्थापित होती तो फिर फिलिस्टीन के लिए आवाज उठाने वाला कोई नहीं बचता उपर से ऐसा होने पर इरान को भी घाटा था क्योंकि वो मध्यपूरों में अलग धलग पड़ जाता यही वज़ा है कि हमास के हमले के बाद उसके समर्थन में आवाज उठाने वाले पहले मुलकों में इरान शामिल रहा है रॉइटर्स के रिपूर्ट के मताबिक अमेरिका, सुदी अरब और एज्रैल के बीच रिष्टे सामान्य करवाने में जुटा है इसके वदले में सुदी अरब को अमेरिका के साथ एक रक्षा समझोता करने का मौका मिलता ऐसा होने पर सुदी अरब और एज्रैल के करीब जाता है तो इससे इरान संग उसके सुधर रहे रिष्टे पटरी से उतर जाते साथ ही साथ फिलिस्तीन का मुद्दा भी ठंडे वस्ते में चला जाता इरान फिलिस्तीन का कटर समर्थक रहा है लहाजा इस्रैल सुधी अरब की दोस्ती होती तो हमास और फिलिस्तीन शरमपंथी समों का अस्तित्व ही संकट में पढ़ जाता ऐसा किसी भी हालत में नहीं होने देना चाहता। माना जा रहा है कि इसी के चलते हमास ने इस्रेल को निशाना बनाया ताकि भिर से फिलिस्तीन के लिए आवाज बुलंद हो सके। लेकिन मुद्दा सिर्फ फिलिस्तीन नहीं है। मुद्दा पूरा मध्यपूरो है जहां चीन का भी इंट्रेस्ट है और अमेरिका मध्यपूरो में बढ़ते चीन के प्रभाव से भी आशंकित है। लिहाज़ा अमेरिका इस्रेल पर हुए हमास के हमले का करारा जवाब जरूर देगा। क्योंकि ये मेसेज चीन को भी होगा कि अमेरिका ही एक मात्र देश है जो मध्यपूरो में शान्ती इस्थापित कर सकता है। ऐसा क्यूं है पहले वो समझते हैं उसके बाद दिखाएंगे। अमेरिका से इस्रेल को भीजी गई मदद की सबसे बड़ी खेप की डिटेल क्या है। चीन ने इस साल मेडल इस्थ में अपनी कूटनीती को आगे बढ़ाया है। सौधी अरब और इरान के बीच मध्यस्ता की और दोनों देशों के बीच रिष्टों की नई शुर्बात कराए। चीन ने ऐसा मध्यपोरों में अपने प्रभाव को बढ़ाने के लिए किया लेकिन इसका साइड इफेक्ट अच्छा हुआ। सौधी अरब इरान की दुश्मनी के चलते एक नहीं इराक, सीरिया, लेपनन, यमन और पहरीन, सहित, शित्र के कई देशों की अस्थिर्ता कम होई। अमेरिका शांती तो चाता है लेकिन के शांती चीन के असर से पैदा हो वशिंटन डीसी नहीं चाता। इसलिए अमेरिका ने सौधी अरब और इस्रेल को एक दूसरे के करीब लाना शुरू किया। बाद बहुत तेजी से आगे बढ़ रही थी, लेकिन इस शांती बहाली को इरान की नजर लग गए, नतीजा सामने है। इस्रेल से फिलिस्तीन पर हुए सबसे ताजा हमले की तस्वीर देखिए। आगे दिखाएंगे कि पैंचागन में हमास के ओल आउट के प्लान पर क्या विचार चल रहा है। अमेरिका इस्रेल के साथ खड़ा है, मदद कर रहा है। तो ये इस्रेल को मजबूत करने से जादा अमेरिका के लिए फायदे का सोधा है। मधिपोरों में खेले गए खूनी खेल के बारे में इसलिए कहा जा रहा है। क्योंकि इसमें तीन देशों के हिस्सेदारी है। पहला, रूस, जिसकी हमास से निकटता के खबरें पशिमी मीडिया में खूप चकती हैं। और दूसरा इरान का मामला तो खोला खेल फरुखा बादिवाला है। इरान हमास को खोला प्रशिक्षन और राजनेतिक समर्तन देता है। जिसकी डीटेल आप देख चुके हैं। अब इरान के राजशबदी इबराहिम रैसी ने फून पर हमास के नेता से बात की है। तीसरा देश है शीन जिसके लिए कहा जा रहा है कि हो सकता है। चीन ने हमास को हमले की तकनीक बताई है। अमेरिका के कटर दुश्मन इन तीन देशों को एक साथ सबक सिखाने का जो बाइडन के पास अच्छा मौका है। इसराइल की पिछ पर अमेरिका की अब की बैटिन बहुत अच्छी रही है। लेकिन अब की बार इसराइल ज्यादा मुश्किल में है। क्योंकि रूस, इरान और चीन तीनों मिलकर मध्यपोरों में बड़ा खेल खेल रहे हैं। और कहा तो ये भी जा रहा है कि इसमें तुर्की भी शामिल है। तुर्की ने पिछले महिने में हमास को हत्यारों की सब्लाई की थी। लेकिन इसराइल ने इसे रोक लिया था। आलाकि इस खबर की पुष्टी नहीं की जा सकती। लेकिन इतना तो फिलहाल तै देख रहा है कि ये तीनों देश बहुत आक्टिव हैं। चीन ने जो सबसे ताजा बयान दिया है वो देखिए। शांती प्रक्रिया को लंबेव समय तक लटका करना ही रखा जा सकता। संघर्ष को समाप्त करने का मूल रास्ता, दो राश्ट समाधान को लागो करना और एक स्वतंत्र फिलिस्तीन राश्र के स्थापना करना है। मतलब चीन का कहना है कि ऐसे संघर्ष को तब ही समाप्त किया जा सकता है जब शांती प्रक्रिया पर अमल हो और कि शांती आएगी कैसे तो चीन ने इसके लिए फिलिस्तीन को स्वतंत्र राश्र गोसित कर देने की बात कही है। चीन यहां भी इस्रेल के हितों और अमेरिका की चातों के बीच दीवार बन कर खड़ा है। इस्रेल फिलिस्तीन के एक बड़े हिस्से को अपना बताता रहा है। इसे लेकर लंबे समय से दोनों देशों के बीच संगर्ष चलता रहा है लहाज़ा चीन की फिरिस्तीन को स्वतंत्र देश बनाने वाली शांती इस्रैल के किसी काम की नहीं है असल में चीन चाहता भी नहीं कि उसके शांती प्रयासों का मतलब इरान के खिलाप समझा जाए इस्रैल के जरिये वो अमेरिका को मध्य पूरू से रुकसत करना चाहता है और अमेरिका है कि इस्रैल के लिए अपने हथ्यारों के भंडार खोलने में सेकंड भर की भी देरी नहीं लगाने बाला अमेरिका के राश्रबदी जो बाइडन ने इस्रैल को आठ बिलियन डॉलर की आपात कालें सेन ने मदद देने को मनजूरी दी है इसरेल को अमेरिका से मदद सिर्फ चाहिए नहीं, जल्दी चाहिए बाइडन प्रशासन यही मदद पहुँचा रहा है लेकिन सवाल सिर्फ इसरेल, हमास या हिजबुला का नहीं सवाल है अर्भों के 32 दातों के बीच बसे इसरेल का जिसका अर्ली वर्निंग सिस्टम पांच हजार प्रोकेट हमलों की सूचना देने में नाकाम रहा। इस्रेल अमेरिका की दोस्ती के किस्से आपको इंटरनेट पर भरे पड़े मिलेंगे लेकिन इस रिष्टे का असली इम्तिहान अब आया है। जब इरान और इस्रेल जैसे दो परमाणों शक्ती संपन्न देश एक दूसरे के सामने हैं। अमेरिका का अगला कदम क्या होगा? हमास और इस्रेल का युद्ध में आगे क्या होगा? और भेन्यमिन नेतन्याहु इस सोची समझी साजिश के तहट किये गए हमलों का कितना मोतोर जबाब देते हैं? देखना दिल्चस्प होगा और इस बीच इससे भी दिल्चस्प होगा कि अमेरिका इस्रेल का कितना और कहां तक सागतेता है? कितना और कितना मोतोर जाओ देते हैं उनके सागब कितना मोतोर जाल स्थ उनके सागब कितना देते हैं?